मैं डॉक्टर हर्ष गोयल हूँ और मैं एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ। आज मैं आपसे Immunity के बारे में बात करूँगी। सबसे पहले तो Immunity होती क्या है? Immunity होती है डिफेंस अगेंस्ट इन्फेक्शन। इसका मतलब है कि आपकी बॉडी इतनी स्ट्रांग है कि आपको इन्फेक्शन नहीं होता। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऐसे एनवायरनमेंट में हैं, ऐसी सराउंडिंग में हैं जहाँ बहुत से वायरसेस हैं, bacterias हैं और वो आपको अटैक करने की कोशिश करते हैं। बहुत से एलर्जेंस होते हैं, वो भी आपको अटैक करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि आपकी Immunity इतनी स्ट्रांग होती है, आप उससे इन्फेक्ट नहीं होते, वो आपको अटैक नहीं कर पाते। और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं वहीं पर उसी एनवायरनमेंट में जिनको जिनको अटैक हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है। इसका मतलब यह है कि उनकी Immunity लो है और उनको Immunity को बूस्ट करना चाहिए, अपनी Immunity को बढ़ाना चाहिए, जिससे कि वो आ, किसी भी इसी, इस तरह के किसी भी इन्फेक्शन से लड़ सकें। तो उसके लिए मैं आपको आज कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊंगी जिससे कि आपकी Immunity बढ़ जाएगी। अगर आपने अभी तक मुझे Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दें और बेल बटन को दबा दें, जिससे कि जब भी मैं इस तरह की वीडियो बनाऊंगी तो आपके पास उसका अलर्ट आ जाएगा। और एक लाइक बटन को दबा दीजिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है, और comments section में आप कमेंट कर सकते हैं। पहली मेडिसिन Immunity के लिए मैं बताऊंगी वो है आर्सेनिकम एल्बम 30। जब आपके अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस होती है, आपकी Immunity आपको लगता है बहुत कम है, मतलब इसका कि अगर आपको बहुत जल्दी जल्दी कोल्ड हो जाता है, थोड़े से एक्सपोज़र में कोल्ड होता है, गर्म से ठंडे में जाने में या ठंडे से गर्म में आने में कोल्ड हो जाता है, तो इसका मतलब आपकी Immunity लो है। और उस टाइम के लिए ऐसे व्यक्ति को आर्सेनिकम एल्बम 30 की 3 डोज सुबह खाली पेट 4 गोली ले लेनी चाहिए 3 दिन तक, और इसको फिर इसी तरह एक हफ्ते के बाद 3 दिन के लिए रिपीट कर लीजिए आप, जिससे कि आपकी Immunity बनेगी और आपको जल्दी जल्दी इन्फेक्शन नहीं होगा। सपोज़ आपको इन्फेक्शन हो ही गया है, उस केस में आपको अगर ऐसे symptoms होते हैं जैसे कि आपके नाक से पानी बह रहा है, स्नीजिंग हो रही है, नॉन स्टॉप स्नीजिंग होती है, छींकें आती रहती हैं, बर्निंग सेंसेशन होता है गले में, नाक में बर्निंग सेंसेशन होता है, नाक बंद हो जाती है और रात में बहुत प्रॉब्लम होती है, इसके एग्रीवेशन रात को होता है, अपर चेस्ट में पेन होता है, बॉडी एक, रेस्टलेसनेस, बहुत वीकनेस महसूस होती है और anxiety बहुत ज़्यादा होती है। आपको प्यास बहुत लगती है और आप थोड़े थोड़े पानी को सिप्स ऑफ वाटर आप लेते हैं थोड़ी थोड़ी देर के लिए, थोड़ी थोड़ी देर के अंतर में, जिससे आपका मुंह सिर्फ गीला रहे। उसके लिए आपको, अगर आपको ऐसे symptoms होते हैं उस टाइम में, ऐसे में आप Arsenic 30 की तीन डोज सुबह, दोपहर को और शाम को चार दिन तक ले लीजिए, चार चार गोली की। इसको लेने से आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आपके अंदर Immunity भी डेवलप हो जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है इचिनेशिया 30। इसको मेडिसिन को Immunity बूस्टर भी कहते हैं। ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल और एंटीवायरल होती है। मतलब इसका कि अगर कहीं inflammation हो गया है आपको तो उसको ये जल्दी से ठीक करेगी, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो उसको ठीक करेगी, या वायरल इन्फेक्शन भी हुआ है उसके लिए भी ये काम आती है। इसका जो इफ़ेक्ट होता है वो ये है कि ये कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम हुई है तो उसको जल्दी से ठीक करती है और उसकी ड्यूरेशन को कम कर देती है। जैसे कि अगर आपको कभी गम्स में पेन हो रहा है या फिर ब्रोंकाइटिस हो रही है या कोल्ड एंड कफ या कोई भी कोई प्रॉब्लम होती है, अगर आप इसे लेते हैं तो उससे उसका टाइम कम हो जाता है, ड्यूरेशन कम हो जाता है, तकलीफ़ को बढ़ने नहीं देती है बल्कि उसको कम कर देती है। तो इसकी आप दस ड्रॉप्स दिन में दो बार सुबह और शाम आधा कप पानी में डाल करके लेने, और इसको आपको एक महीने तक लेना होगा। तो इस तरह से आपकी Immunity बूस्ट हो जाएगी और आपको प्रॉब्लम्स जल्दी जल्दी नहीं होंगी और आप ठीक रहेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन है जेलसीमियम 30। ये जनरल वीकनेस के लिए है। आपकी बॉडी गिरी गिरी जाती है, कब मन करता है लेटा रहूं मैं, बॉडी एक होता है बहुत ज़्यादा। और एक जगह जहाँ ये बहुत अच्छा काम करती है एंटीसिपेटरी anxiety में। आपको कहीं किसी फंक्शन में जाना है और वहाँ आपने कुछ अरेंजमेंट करना है, कुछ बोलना है या कुछ कुछ भी ऑर्गेनाइज़ करना है, उससे पहले आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है कि कैसे होगा, और उसकी वजह से आपको कोई भी तकलीफ़ हो सकती है, डिप्रेशन हो सकता है, आपको खांसी हो सकती है, ऐसे symptoms आपको डेवलप हो जाते हैं। तो ऐसे में आप जेलसीमियम 30 दिन में तीन बार चार चार घंटे के अंतर में आप ले लीजिए और इसको एक महीने तक लेते रहिए, जिससे कि ये आपकी प्रॉब्लम धीरे धीरे सॉल्व हो जाएगी। आपको लगेगा कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप हो रहा है और आगे आपको बहुत आसानी से आप ये ऑर्गेनाइज़ कर पाएंगे।
नेक्स्ट मेडिसिन है ginseng biloba Q, ginseng biloba mother tincture. ये mentalhealth को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करता है। जैसे कभी कभी आपको लगता है आपको याद नहीं रहती हैं चीज़ें, आप जल्दी भूलने लगते हैं और उसकी वजह से आपको डिप्रेशन सा रहता है कि मुझे तो याद ही नहीं रहता। ओल्ड पीपल में तो ये हो ही जाता है याददाश्त की प्रॉब्लम, तो उससे आपकी कॉन्फिडेंस बहुत लो हो जाता है। तो इसके लिए आप जिनसेंग बाइलोबा मदर टिंचर की पंद्रह ड्रॉप्स आधा कप पानी में मिला करके सुबह और शाम दो बार लीजिए और इसको आप छः महीने तक कंटिन्यू कीजिए, जिससे कि ये आपका जल्दी ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है नक्स वोमिका थर्टी। ये आपकी एलिमेंट्री कैनाल या डाइजेस्टिव कैनाल को को स्ट्रॉन्ग करता है। इसको गट Immunity से बनती है आपकी। तो आपको ये कैसे होता है कि आपको अक्सर ऐसे होता है थोड़ा सा कुछ खा लिया उससे इंडाइजेशन हो जाता है, गैस बनती है, मोशन में प्रॉब्लम होती है, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, कभी लूज मोशंस हो जाते हैं। तो इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप नक्स वोमिका थर्टी दिन में तीन बार आप ले लीजिए, सुबह, दोपहर को और शाम को, और इसको आप चार चार गोली ले लीजिए दिन में। तो इससे ये आपकी प्रॉब्लम जल्दी जल्दी नहीं होगी और धीरे धीरे करके ये ठीक हो जाएगी। अगर आपने मुझे अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दें और बेल बटन को दबा दें, जिससे कि जब मैं वीडियोस बनाऊंगी इस तरह के तो आपके पास उसका अलर्ट आ जाए। अगर आपको ये पसंद आता है वीडियो तो आप लाइक का बटन दबा दीजिए और comments section में आप COMMENT दे सकते हैं। Thank you.